जियो से एटल में MNP कैसे करें आज की इस वीडियो में आपको फुल जानकारी देने जा रहा हूँ इस्टे बाइ इस्टे बताऊंगा किस तरीके से आपको MNP करनी है मित्र एप से तो चलिए फिर वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों आपको MNP करने के लिए यहाँ पर आपको मित्र एप ओपन करना है प्रिपेट डिजिटल एक्कुजेशन पर आपको किलिक करना है आपको मैं फिंगर फिंगर फिंट से MNP करके दिखाऊंगा कस्टूमर के आधार से तो यहाँ पर आपको Select Document Type पर किलिक करना है UID Card आधार Card पर आपको किलिक करना है इसके बाद में आपके सामनी यहाँ पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा आधार West Biometric Authentication पर आपको किलिक करना है फिर आपके सामने यहां पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो verification customer आपको यहां पर take लगाना है फिर आपको scroll up करना है अप आप यहां पर देख सकते हो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा enter आधा number आपको आधान नंबर यहां पर कुस्टूमर का इंटर करना है आधान नंबर इंटर करने के बाद में फिर आपको कुस्टूमर का यहां पर फिंगर इसकेन करना है जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हूँ आधान नंबर आपको सबसे पहले इंटर करना है फिर आपको यहां प पर टेप to scan आपको customer का finger यहां पर scan करना है जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हूं यहां पर मैंने customer का finger scan कर लिया आधा number इंटर करने के बाद में फिर यहां पर कुछी इस तरीके से इंटरफेस आएगा अब आपको school up करना है अब आपको यहां पर customer कस्टूमर लाइब फोटू क्लिक करना है जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो कस्टूमर का यहां पर लाइब फोटू भी मैंने क्लिक कर लिया है अब आपको यहां पर अल्टरन नमबर इंटर करना है आप कोई सा भी अल्टरन एक नमबर इंटर कर सकते हो किसी का भी यहां प पर क्लिक करने के बाद में, फिर यहाँ पर photo क्लिक करना है, जो हमेने MNP code निकाला था, उसका photo क्लिक करना है, फिर यहाँ पर prepared पर क्लिक करना है, फिर इस call आप करना है, जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो, यहाँ पर MNP पर क्लिक करने के बाद में, जो potting code निकाला है, उस पर आपको मिल जाएगा, Q, इसे Kent करना है, यहाँ पर आपके सामने जो SixME का data है, वो आजाएगा, इसके बाद में आपको यहाँ पर F-R Select करनी है, इस Time جो F-r चर लिए, 299 रुपे की चर लिए, तो आपको 299 वाली F-R को select करना है, Additional Details पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है एक और यहां पर एक्जिस्टिंग काउंट एक और आपको जियो पर क्लिक करना है इसके बाद में फिर आपको यहां पर टेक लगाना है अपलोडिंग लेगा टेक लगाने के बाद में फिर आपको दुबारा यहां पर टेक लगाना है फिर आपको टेप to scan आपको अपना कि यहां पर अब थम लगाना यह तो यहां पर डिवाइज को अटेज करना है इसके बाद में आपको अपना कि निखाहर नधाना यहां पर क्लिक करके जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो device attach हो चुकी है अब हमें tap to scan पर क्लिक करना है जैसे ही हम tap to scan पर क्लिक करेंगे तुरंत यहाँ पर हमें अपना thumb लगाना है फिर यहाँ पर loading लेगा loading लेने के बाद में फिर आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके से interface आ जाएगा जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो अभी यहाँ पर loading ले रहा है आप देख सकते हो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा आप आपको scroll आप करना है फिर आपको submit पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप submit पर क्लिक करोगे submitted, successfully submitted जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो congratulations, welcome to the adult family अब दोस्तों आपको यहाँ पर skip कर देना है आपको तुरंत रिचार्ज नहीं करना है जब यह sim जो है चालू हो जाएगी तब ही रिचार्ज करना है तो इसी तरीके से आप submit कर सकते हो तो झालू हो